नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार झारखंड का number one YouTube channel live cities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। शिक्षा विभाग के साथ मीटिंग में कई बड़े निर्देश शिक्षकों को लेकर के बिहार सरकार ने दिए हैं। S T A T T E T शिक्षकों के लिए खुशखबरी भी दी है। तो इस बीच बिहार विधान परिषद के सदस्य हैं दिलीप चौधरी, उन्होंने सवाल पूछा है, जदयू के एमएलसी हैं, उन्होंने सवाल पूछा है सदन में कि आखिर जब शिक्षकों को लेकर के और दूसरे संस्थानों को लेकर के जब सरकार सोच रही है तो फिर नियोजित शिक्षकों के वेतनमान को लेकर के कोई फैसला क्यों नहीं किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट में दरअसल ये मामला था और सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सरकार को इस पर कार्रवाई करने का, इस पर एक्शन लेने का निर्देश भी दिया था। इसी को लेकर के दिलीप चौधरी ने विधान परिषद में नियोजित शिक्षकों का मुद्दा उठाया है। सुनिए क्या कुछ कह रहे दिलीप चौधरी।
देखिए, हम लोग तो उस समय भी सरकार से आग्रह किया था, माननीय उच्च न्यायालय से आया था कि इन लोगों को नियत वेतन में लिया जाए, लेकिन सरकार अपनी आर्थिक स्थिति का हवाला देकर सुप्रीम कोर्ट चली गई और ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सरकार इस पर गंभीरता से विचार करके इन लोगों के मानदेय को बढ़ाने की बात करे। तो सरकार के संज्ञान में हमने लाया है कि उनके सारे कर्मचारियों को और सारे पदाधिकारियों का वेतन वृद्धि हुआ है, तो क्यों नहीं नियोजित शिक्षक जो प्राथमिक, माध्यमिक, मध्यमा और प्लस टू के जितने भी शिक्षक हैं उन लोगों के भी मूल वेतन की वृद्धि की जाए। तो माननीय वित्त मंत्री जी भी बैठे हुए थे, हमने उनसे भी आग्रह किया है कि सरकार इसमें, माननीय सभापति ने कहा है कि हम संज्ञान में इसको दिए हैं, तो हमें विश्वास है कि निश्चित रूप से माननीय मुख्यमंत्री जी और वित्त मंत्री जी इसको संज्ञान में लेंगे और इनके वेतन में वृद्धि करेंगे।
एक सवाल था कि स्वच्छता पर भी आपने सवाल उठाया था।
देखिए, स्वच्छता में जो नगर निगम या नगर परिषद को जो काम करना चाहिए, बड़े बड़े बा, बातें करते हैं ये लोग, बट सरकार को जो मॉनिटरिंग करनी चाहिए विभाग के वरीय पदाधिकारी को, ये मॉनिटरिंग नहीं हो पाता है, जिसके कारण बहुत सारा अतिक्रमण, नालों पे घर और जिससे जल जमाव की समस्या उत्पन्न होती है। अभी तो बरसात थोड़ा सा होता है कि कई जगह जल जमाव आ जाता है, तो इसलिए हम लोगों ने सरकार का ध्यान आकृष्ट किया इस ओर कि इस पर आप कार्रवाई कीजिए और सरकार ने आश्वस्त किया कि हम कार्रवाई करेंगे।
तो पिछले कुछ दिनों से बिहार की सियासत में शिक्षकों को लेकर के बवाल देखने को मिला। पटना का जो धरना स्थल है वहां पर भी शिक्षक लगातार उतरे हुए थे, मांग कर रहे थे बहाली को लेकर के। अब जब शिक्षकों की बम्पर बहाली बिहार में होने जा रही है, इस बीच विधान परिषद में यह मुद्दा उठाया गया है नियोजित शिक्षकों को लेकर के। नियोजित शिक्षक लगातार अपनी मांगों को लेकर के सरकार के सामने प्रदर्शन करते रहते हैं। हाई कोर्ट में भी मामला उठा था, उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट गया और सुप्रीम कोर्ट में भी सरकार के सरकार से बातें कही गई, कहा जाए कहा गया कि इस पर विचार होना चाहिए। हालांकि नीतीश सरकार शुरू से ही अर्थव्यवस्था का अपने फाइनेंशियल प्रॉब्लम का हवाला देते हुए ये बातें कहती रही कि ये संभव नहीं है। लेकिन अब जदयू के एमएलसी ही उनसे सवाल उठा रहे हैं, उनसे सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर नियोजित शिक्षकों के बारे में सरकार क्यों नहीं सोच रही है। देखने वाली बात होगी कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar नियोजित शिक्षकों के बारे में क्या कुछ सोचते हैं, क्या कुछ करते हैं, क्या उनके हक में फैसला बिहार सरकार लेती है। आप LiveCities बने रहिए। हमारे संवाददाता सुजीत सागर ने ये रिपोर्ट भेजी है विधानसभा से। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो। हमारे Facebook पेज को लाइक करिए ताकि आप खबरों की दुनिया में अपडेट रह सकें। इसके साथ ही साथ विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएँ। धन्यवाद।